Hello students, welcome back to our YouTube education channel Shikshan Academy. आज के इस वीडियो में हम स्टैंडर्ड सिक्स्थ का मैथमेटिक्स के अंदर आपका एनसीईआरटी के चैप्टर नंबर 9 Data Handling को सॉल्व करने वाले हैं। ये आपका जो है Graph Book का है, ग्राफ आपका 11 नंबर है अगर आप Archit Graph Book में देखेंगे, और एनसीईआरटी Textbook में अगर आप देखते हैं तो वहाँ का Exercise-9.1 क्वेश्चन नंबर 6 है। और जो आपका एनसीईआरटी Textbook है उसका पेज नंबर आपको यहाँ पे गिवन है, पेज नंबर ए क्वेश्चन है, पेज नंबर 193 एंड 194 पे गिवन है। मतलब इस क्वेश्चन का कुछ पार्ट 193 पे है और कुछ पार्ट इसका 194 पे है। अब इस क्वेश्चन को देखते हैं, पढ़ते हैं पहले इसको ध्यान से। देखो क्वेश्चन में आपको क्या गिवन है सबसे पहले और क्या फाइंड करना है। The scale of electric bulb on different days of a week is shown below. आपको यहाँ पे सेल गिवन है इलेक्ट्रिक बल्ब बल्ब्स का। इलेक्ट्रिक बल्ब हैं, वो इलेक्ट्रिक बल्ब जो है बेचे जाते हैं वीक के डिफरेंट डिफरेंट डेज में, ठीक है। एक वीक में बेचे गए तो अलग अलग दिन का आपको वहाँ पे गिवन है कितने बल्ब बेचे गए। और फिर उसके बाद ये आपका एक पिक्टोग्राफ हो गया, इस पिक्टोग्राफ में उसका डेटा गिवन है और इसके नीचे आपको क्वेश्चंस पूछे गए हैं। इस पिक्टोग्राफ के हेल्प से हमें उस क्वेश्चन का आंसर देना है। चलिए तो देखो, तो यहाँ पे आपको देखोगे पिक्टोग्राफ में एक टेबल में आपको डेज गिवन है। तो डेज आपका देखो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. तो मंडे से लेकर संडे तक मतलब पूरे एक वीक का सेल है। अब यहाँ पे देखो number of electric bulb, Monday को कितने बल्ब सोल्ड हुए, बट यहाँ से पहले आपको सबसे पहले ये चीज़ समझना होगा ये क्या गिवन है, ठीक है। यहाँ पे तो आपको नंबर ऑफ इलेक्ट्रिक बल्ब दिए गए। अब नंबर ऑफ इलेक्ट्रिक बल्ब कैसे हैं, जैसे देखो अगर आपको एक यहाँ पे सिंबल दिखता है बल्ब का, इसका मतलब हुआ 2 बल्ब हुए। एक अगर पिक्चर फोटो दिखाई देती है उसका मतलब होगा 2 बल्ब, यहाँ पे 2 बल्ब, ओके। तो यहाँ पे अगर आप मंडे में देखोगे तो मंडे 1 2 3 4 5 6, टोटल 6 आपको यहाँ पे पिक्चर दिखा रहे हैं। तो एक का क्या है 2 बल्ब, मतलब तो 6 का कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा। मतलब ए भी 2 2 2 2 2 2 6 टाइम है तो 12 बल्ब। इसको हम लिखेंगे कैसे, देखो सिंपली आपको क्या करना है, जितने नंबर ऑफ पिक्चर आपको गिवन हो उतना मल्टीप्लाई बाय 2 कर दोगे तो आपका नंबर ऑफ बल्ब निकल जाएगा। पहले हम पूरे वीक का इस तरह से नंबर ऑफ बल्ब यहाँ साइड में लिख देते हैं, फिर क्वेश्चन की तरफ चलेंगे तो अच्छे से हमें समझ समझ में आ जाएगा पूरा का पूरा क्वेश्चन भी, आंसर भी हमें अच्छे से आएगा। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। तो 1 2 3 4 5 6 टोटल कितना है यहाँ पे 6 है पिक्चर। अब एक पिक्चर का मतलब कितना बल्ब 2, तो 6 2 जा क्या हो गया 12 बल्ब हो गया मंडे को। सेम ट्यूसडे को, अब देखो ट्यूसडे को कितना हुआ 1 2 3 4 5 6 7 8, तो 8 पिक्चर आपको गिवन है तो 8 मल्टीप्लाई बाय 2 कर दो, इज इक्वल टू क्या आ जाएगा आपके पास 16 बल्ब इस दिन सोल्ड हुए थे, बेचे गए थे भाई।
ओके, नाउ वेनसडे को, तो वेनसडे को देखो वन टू थ्री फोर, तो फोर यहाँ पे आपको है, तो एक बल्ब का कितना, एक पिक्चर का कितना बल्ब, टू, तो फोर का कितना, फोर टू ज़ा एट हो गया। नेक्स्ट थर्सडे का देखते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, तो फाइव इंटू टू करोगे तो कितना आ जाएगा आपका ten. Next Friday one two three four five six seven, तो seven into two that is आपका fourteen. Now one two three four, तो फोर टू ज़ा एट आ गया। नेक्स्ट है संडे को one two three four five six seven eight nine, तो नाइन इंटू टू करोगे तो कितना आ जाएगा, एटीन बल्ब संडे को सॉल्व हुए। सबसे ज़्यादा आपको संडे को दिख रहे हैं। तो ये हमारा क्या हो गया, डेटा हो गया। इस डेटा को हमने यहाँ पे रीड किया, अच्छे से पढ़ा, ठीक है, समझा क्या क्या डेटा गिवन है, कितना डेटा हमको गिवन है। अब इसके बाद आपको क्वेश्चंस गिवन है, ठीक है, from the pictograph answer the following questions. ये जो क्वेश्चन गिवन है इस क्वेश्चन का हमें आंसर देना है। बट आंसर देने से पहले अगर आप चैनल पे नए आए हो या फिर अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो फर्स्ट ऑफ ऑल चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए एंड बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हर एक लेटेस्ट वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिलता रहे। और वर्कबुक का पूरा सॉल्यूशन भी अपलोड हो चुका है एनसीईआरटी का, वो भी आप देख सकते हैं। मैथमेटिक्स के पूरे चैप्टर कंप्लीट हो गए हैं। ओके, चलिए यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं अभी, तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नाउ तो पहला क्वेश्चन स्टूडेंट्स आपको गिवन है यहाँ पे, ए नंबर का देखते हैं, how many bulbs were sold on Friday. तो फ्राइडे को कितना बल्ब सोल्ड हुआ था, बेचा गया था, ये आपको बताना है। तो देखो ये रहा वीक में हमारा फ्राइडे देख लेते हैं। फ्राइडे को देखो हम यहाँ पे पहले से ही कैलकुलेट करके रखे हैं, seven into two that is fourteen bulbs are sold on Friday. तो इसी को हमें लिख देना है। तो देखो the number of bulb, the number of bulb sold on Friday is equal to seven into two that is fourteen. तो फोर्टीन बल्ब क्या हुए थे, फ्राइडे को सोल्ड हुए थे, ये हमको इस तरह से बता देना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है बी नंबर। बी नंबर में क्या बोला है आपसे, on which day were the maximum number of bulbs sold. ऐसा कौन सा डे था, मतलब वीक में पूरा, पूरे वीक में ऐसा कौन सा दिन था जिस दिन सबसे ज़्यादा मैक्सिमम नंबर ऑफ बल्ब क्या हुए थे, सोल्ड हुए थे, बेचे गए थे। तो देखो पूरा वीक आपको देखना पड़ेगा। तो मंडे को ट्वेल्थ है, ट्यूसडे को sixteen, then eighteen, sorry then eight, ten, fourteen, eight and eighteen. तो सबसे ज़्यादा बल्ब देखोगे सोल्ड हुए थे एटीन नंबर ऑफ बल्ब्स। कौन सा डे था वो, that was the Sunday. That means Sunday को सबसे ज़्यादा बल्ब सोल्ड हुए थे। तो यहाँ पे लिखोगे क्या आप, ऑन संडे द नम, आप ऐसा भी लिख सकते हो the maximum number of the bulb were sold on Sunday. क्या लिखोगे, the Maximum, maximum number of, numbers of bulbs, bulbs sold on, sold on कौन सा डे था अभी हमने देखा संडे, दैट वाज, तो यहाँ पे लिख देंगे हम संडे। ओके, तो ये हमारा क्या हो गया, क्वेश्चन नंबर बी हो गया जिसका हमने आंसर देख लिया। नाउ सी पे देखते हैं, on which of this days, on which of the days were the same number of bulb sold, मतलब ऐसे कौन से दो ऐसे दिन थे या फिर मान लो दो या तीन जो भी डेज थे, ये पूरे वीक में ऐसे कौन से डेज थे जिस दिन क्या हुआ था कि same number of bulb sold हुए थे, एक ही जितना बल्ब यहाँ पे सोल्ड हुए। तो देखते हैं यहाँ पे, तो देख लो अगर आप देखोगे तो एट और एट दो बार आया हुआ है नंबर, ठीक है। आठ बल्ब क्या हुए थे, वेनसडे को भी सोल्ड हुए थे एंड सैटरडे को भी सोल्ड हुए थे। ऐसा दूसरा कोई नहीं है जिसमें दो दो सेम आता हो, जैसे कि अगर यहाँ फोर्टीन है तो फोर्टीन और कहीं है नहीं, टेन है तो टेन कहीं नहीं, सिक्सटीन एक ही दिन, ट्वेल्व एक ही दिन, एटीन एक ही दिन। एट जो है ये क्या हुआ दो दिन, ठीक है। Eight number of bulb sold on Wednesday and Saturday both days, तो दो दिन क्या हुए, एट नंबर, यहाँ पे eight number of bulb sold हुए। बट यहाँ पे हमसे डेज पूछा है तो हम सिर्फ डेज लिखेंगे, तो डेज हमारा एक सैटरडे है और एक क्या है वेनसडे है। तो क्या लिखोगे यहाँ पे आंसर देखो आपको किस तरह से लिखना है, आंसर लिखने आना, आना चाहिए आपको यहाँ पे on Wednesday and, and Saturday, ये दो दिन थे, on Wednesday and Saturday same number of the bulb were sold, same number of, same number, यहाँ पे आपको spelling, same number of bulbs are sold, इस तरह से आपको लिख देना है। तो ये आपका सी नंबर हो गया। देन डी और ई दो क्वेश्चन और इसके अंदर हैं, वो भी देखते हैं हम क्या क्या पूछा है, समझ लेते हैं। बोला है on which of the days were the minimum number of bulb sold, ऐसा कौन सा दिन था जिस दिन सबसे कम नंबर ऑफ बल्ब सोल्ड हुए। तो देखो यहाँ पे तो सबसे कम नंबर ऑफ बल्ब सोल्ड हुए मतलब एट, तो एट दो दिन है तो हमें दो दिन बताना पड़ेगा। और देखो एट से ऐसा कोई भी दिन नहीं था जिस दिन एट से कम बल्ब बिके हों, ठीक है। सबसे छोटा कौन है, एट नंबर ऑफ बल्ब, मतलब आठ बल्ब ही क्या हुए ऐसा सैटरडे और वेनसडे को बिके थे, इससे कम नहीं। कोई किसी दिन ऐसा नहीं हुआ कि पांच बल्ब बिके हो, किसी दिन ऐसा नहीं हुआ सेवन बल्ब सोल्ड हुए हों। ओके, तो अब ये दो दिन यहाँ पे दो में है तो हमें दोनों डेज को लिखना पड़ेगा, मिनिमम में है तो लिखोगे यहाँ पे आप the minimum number of bulbs are, the minimum number of Number of bulbs were sold on, दो दिन थे तो Wednesday and Wednesday and Saturday, जो दोनों दिन थे उनको हमें लिख देना है इस तरह से। ओके, तो ये हो गया आपका कंप्लीट। नाउ ई नंबर पे चलते हैं। ई नंबर में क्या दिया गया, if one big curtain hold can hold nine bulbs then how many curtains were needed in the given week. तो देखो अगर सपोज आपको क्या है, एक कर्टन, अगर हमें नौ बल्ब रखने हैं तो हमें क्या हो रहा था, एक कर्टन चाहिए था, मतलब एक हमको थैला चाहिए। तो हमें पूरे वीक के जितने भी बल्ब हैं उसको हमें रखने के लिए कितने थैले या कितने कर्टन्स की ज़रूरत पड़ेगी वो हमें बताना है। तो उसके लिए हमें सबसे पहले पता होना चाहिए पूरे वीक में बल्ब हमने कितने सोल्ड किए, बेचे। तो इन सबको काउंट कर लो। तो देखो twelve plus sixteen, twelve plus sixteen करोगे तो आपका आएगा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट में एट ऐड करोगे तो आपका थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में आप टेन ऐड करोगे तो आपका फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स में आप फोर्टीन ऐड करोगे तो फोर्टी सिक्स एंड फोर आपका फिफ्टी और टेन सिक्सटी, और एट ऐड कर दोगे तो आपका क्या आ जाएगा सिक्सटी के बाद सिक्सटी एट। अब सिक्सटी एट में आप एट ऐड कर दोगे तो सेवेंटी सिक्स एंड एटी सिक्स हो जाएगा, ठीक है, एटीन तो एटी सिक्स हो जाएगा। दैट मीन्स अब आपके पास कितने हैं, एटी सिक्स बल्ब्स हैं पूरे वीक में। ओके, सो एटी सिक्स वीक हैं बल्ब्स हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ बल्ब निकाल लें, टोटल नंबर ऑफ बल्ब सबको ऐड कर दो, इज इक्वल टू आएगा आपका twelve plus sixteen plus eight plus fourteen plus eight plus eighteen is equal to eighty six. अब यहाँ पे यहाँ पे हम इस तरह से एक लाइनिंग कर देते हैं। तो देखो अब वन कर्टन हमें चाहिए, one curtain, one curtain is equal to आ रहा है नाइन बल्ब्स, ठीक है, या फिर इसका उल्टा लिखो, हम हमें उल्टा लिखना पड़ेगा क्योंकि नाइन बल्ब हमें क्या, हमें देखो फाइंड क्या करना है, नंबर ऑफ कर्टन्स फाइंड करना है। तो हमें ये पता है कि कितने बल्ब एक कर्टन में आएंगे, तो लिख दो nine bulbs, nine bulbs is equal to one curtain में आ रहे हैं, ठीक है, वन कर्टन के अंदर क्या हो रहे हैं, नाइन बल्ब। तो हमारे पास हैं कितने, eighty six bulbs is equal to how many curtains, ठीक। तो यहाँ पे आएगा जो भी हम लिख देंगे इतने हमारे कर्टन्स रिमार्क की जगह पे, कि हमारे पास जगह नहीं है। तो डिवाइड कर दो, 86 डिवाइडेड बाय 9 करोगे तो देखो नाइन नाइन जा एटी वन, ओ सॉरी, अगर नाइन टेन जा करोगे तो नाइन्टी हो जाएगा, फोर बल्ब कम पड़ेंगे, तो डिवाइड करो जिससे हो रहा है नाइन नाइन जा एटी वन, यहाँ पे आप सब्ट्रैक्ट करोगे सिक्स में से वन जाएगा तो फाइव ए जीरो। तो देखो पूरे पूरे एटी वन बल्ब क्या होंगे, नाइन कार्टन्स के अंदर आ जाएंगे, लेकिन आपको क्या फाइव एक्स्ट्रा बल्ब भी बचेंगे। अब उसके लिए क्या करोगे, एडजस्ट तो करोगे नहीं, आपको एक नया कार्टन भी तो लेना पड़ेगा तो जिसके अंदर फाइव रखेंगे, नहीं नाइन आ रहा है तो क्या करें, ठीक है। हमारे पास अगर फोर बल्ब और होते तो उसी कार्टन में हम और रख देते। तो टोटल हमारे लिए क्या चाहिए यहाँ पे टेन कार्टन्स चाहिए हमें। तो नाइन तो देखो पूरे पूरे आ जाएंगे, नाइन में मतलब नाइन नाइन बल्ब हो जाएंगे, लेकिन जो लास्ट वाला कार्टन बचेगा उसके अंदर कितने बल्ब रहेंगे, ओनली फाइव बल्ब बल्ब ही रहेंगे। तो यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, ten cartons are needed to hold, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया। आई होप आपको वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।